नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा वेल्डर ट्रेड का ऑफिशियल निम्मी का question paper है, जो कि इसी में से आईटीआई में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। यह हमारा Semester 2 का जो Module 2 है gas metal arc welding, उसी को हम लोग यहाँ पर सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा 20 नंबर का जो क्वेश्चन है, यहाँ पर what type of safety equipment is worn while checking the welding joint of a overhead crane frame. Overhead crane frame के वेल्डिंग जॉइंट की जांच करते समय किस प्रकार के सुरक्षा उपकरण पहने जाते हैं? तो देखिए, अगर ओवरहेड क्रेन फ्रेम के वेल्डिंग जॉइंट की अगर जांच करते समय जो हम लोग सुरक्षा उपकरण का यूज करते हैं वो हमारा रहता है हेलमेट। जब भी हम अपने सर के ऊपर वेल्डिंग करेंगे तो हमें हेलमेट पहनना जरूरी होता है अपनी सुरक्षा के लिए। तो यहाँ पर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हेलमेट हम लोग ओवरहेड क्रेन फ्रेम में जब वेल्डिंग करते हैं तो वहाँ पर पहनते हैं। देखिए यहाँ पर 21 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of welding process if the arc produced by a consumable metal electrode is protected by inert gas. Welding करने की प्रक्रिया का नाम क्या है अगर एक कंज्यूमेबल धातु इलेक्ट्रोड उत्पादित आर्क को निष्क्रिय गैस द्वारा संरक्षित किया जाता है? तो देखिए यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं जो वो हमारा रहता है एम आई जी वेल्डिंग। ठीक, तो एम आई जी वेल्डिंग द्वारा हम लोग करते हैं। ठीक, तो वेल्डिंग करने की प्रक्रिया जो एम आई जी वेल्डिंग है, अगर एक कंज्यूमेबल धातु इलेक्ट्रोड द्वारा उत्पादित आर्क को निष्क्रिय गैस द्वारा संरक्षित किया जाता है एम आई जी वेल्डिंग में। अब देखिए यहाँ पर 22 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X in the gas metal arc welding wire feed unit. G M A W wire feed unit में यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है, ये जो हमारा यक्स भाग है ये हमारा क्या है, यही आपको बताना है, ये वाला। ठीक, तो ये वाला जो आपको दिख रहा है ये आइडलर जो गियर होता है ये हमारा। ठीक, तो ये हमारा कहलाता है आइडलर गियर। तो 22 का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आइडलर गियर हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये क्या करता है कि डायरेक्शन को सेम करने का काम करता है। ठीक, कैसे करता है आइए हम आपको बता देते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे ये हमारा एक गियर है, तो ये हमारा अगर क्लॉकवाइज में अगर घूम रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो इससे जो सटा हमारा गियर रहता है अगर हम, तो ये हमारा किस डायरेक्शन में घूमेगा, ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। ठीक, अब इसके बाद हमारा जो रहेगा बड़ा गियर जिसको हमको सेम डायरेक्शन में घुमाना है, तो ये भी हमारा क्या होगा, देखिए ये इधर घूमेगा तो ये हमारा इस साइड घूमेगा। तो यानी कि देखिए ये हमारा क्या था, ये वाला जो गियर था ये हमारा क्लॉकवाइज था ना, सी एल ओ सी के क्लॉकवाइज, और ये भी हमारा क्या हो गया अब क्लॉकवाइज हो गया। ठीक, ये हमारा जो बीच का ये होता है इसका हमारा कोई मतलब नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ अगर देखिए यहाँ पर आपको हम दिखा दें फिगर में, ये देखिए एक शाफ्ट यहाँ है, एक गियर यहाँ पर लगा, एक गियर यहाँ पे, ये दोनों चल रहे हैं आपस में।
अब लेकिन अब यहाँ पे ये जो हमारा गियर चल रहा है, अब हमें इस शाफ्ट में हमें अगर शक्ति पारेषण करनी है वो भी सेम डायरेक्शन में, तो इस तो हम लोग कैसे करेंगे? अगर आपस में सटा देंगे तो ये हमारा विपरीत डायरेक्शन में जाएगा। लेकिन क्या होगा कि जब हम लोग आइडलर गियर लगा देते हैं, इसका तो रोल कुछ नहीं होता है, लेकिन क्या होता है कि मतलब ये शक्ति पारेषण करने का कार्य नहीं करते, ये सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, डायरेक्शन को चेंज करने का कार्य करता है। तो यानी कि जो हमारा क्लॉकवाइज घूम रहा था ये वाला, तो ये भी हमारा क्लॉकवाइज में अब घूमने लगेगा। अगर ये आइडलर गियर ना लगाते हैं तो फिर ये हमारा एक क्लॉकवाइज घूमता, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज घूमता, तो हमें शक्ति पारेषण करने में दिक्कत होती है। ठीक, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, आइडलर गियर का प्रयोग सेम डायरेक्शन में गति को पारेषित करने के लिए यूज करते हैं। ठीक, तो आइडलर गियर का मेन कार्य क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ गियर की डायरेक्शन को चेंज करना। देखिए यहाँ पर तेईस नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in G M A W. G M A W में यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है वो हमारा क्या है? तो देखिए यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा क्या है आपको बताना है। तो देखिए ये हमारा है नोजल कहलाता है। ठीक, तो नोजल यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये जो आपको यक्स भाग दिख रहा है हमारा नोजल कहलाता है। देखिए यहाँ पर है हमारा चौबीस नंबर का क्वेश्चन, कह रहे हैं यहाँ पर what is the thermite mixture ignited, thermite मिश्रण कैसे प्रज्वलित किया जाता है? तो देखिए जो थर्मिट मिक्सचर होते हैं इसको प्रज्वलित किया जाता है बाय मैच और मैग्नीजी मैग्नीशियम रिबन, मैच या मैग्नीशियम रिबन के द्वारा हम लोग थर्मिट मिश्रण गैस को प्रज्वलित करते हैं। तो थर्मिट मिश्रण को कैसे प्रज्वलित किया जाता है? मैच या मैग्नीशियम रिबन के द्वारा। ठीक, देखिए पच्चीस नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर है, what is the name of part mark as X in the submerged arc welding. Submerged arc welding में यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है ये क्या है? यक्स भाग यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यक्स भाग हमारा यहाँ पर दिया गया है, ये हमारा यक्स भाग है, इसका नाम क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हमारा कहलाता है इलेक्ट्रोड बीड, इलेक्ट्रोड लीड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चौबीस का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। देखिए यहाँ पर हमारा सॉरी यहाँ पर पच्चीस का ये ऑटो टार्च ही होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रोड लीड यहाँ पर नहीं होगा आपका, ये होगा आपका ऑटो टार्च। ऑटो टार्च का ये फिगर है, ये हमारा ऑटो टार्च है, यहाँ पर देख सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पर है हमारा 26 नंबर का question, which welding method starting of welding done by using steel wool और आयरन पाउडर। स्टील वूल या आयरन पाउडर का उपयोग करके वेल्डिंग की कौन सी वेल्डिंग विधि शुरू की जाती है? तो देखिए स्टील वूल या आयरन पाउडर का उपयोग करके वेल्डिंग की जो विधि शुरू की जाती है वो हमारा रहता है सबमर्ड arc welding. ठीक, 27 नंबर क्वेश्चन है, what are the gases mixed for shielding in F C A W. F C A W में शील्डिंग के लिए मिश्रित गैसें कौन सी होती हैं? तो देखिए एफ सी ए डब्ल्यू में शील्ड के लिए जो मिश्रित गैसें होती हैं वो रहता है हमारा आर्गन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो आर्गन एंड सी ओ टू यहाँ पर 27 का भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा है 28 number question, how many types of flux cored wire are used in F C A W. F C A W में कितने प्रकार के फ्लक्स कोरेड तारों का उपयोग किया जाता है? तो देखिए एफ सी ए डब्ल्यू में हम लोग क्या करते हैं कि दो टाइप के फ्लक्स कोर्ड तारों का उपयोग करते हैं। ठीक, तो two types of flux cored wire are used in F C A W, यानी कि एफ सी ए डब्ल्यू में हम लोग दो प्रकार के फ्लक्स कोर्ड तारों का उपयोग करते हैं। 29 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, which type of electrode provides protective slag in flux cored arc welding. किस प्रकार का electrode flux cored arc welding में सुरक्षात्मक स्लैग प्रदान करता है? तो देखिए जिस प्रकार का electrode flux cored arc welding में सुरक्षात्मक स्लैग प्रदान करता है वो हमारा रहता है ट्यूबुलर कोर्ड फ्लक्स इलेक्ट्रोड। तो यहाँ पर tubular cored flux electrode correct answer हो जाएगा 29 का ए। 30 नंबर क्वेश्चन है, what device is used to protect face from ultraviolet and infrared radiation during welding. Welding के दौरान अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड विकिरण से चेहरे की रक्षा के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए इसके लिए उपयोग किया जाता है helmet with filtered colour glass, यानी कि किए गए रंगीन ग्लास के साथ हेलमेट का प्रयोग करते हैं। तो फिल्टर किए गए रंगीन ग्लास के साथ हम लोग हेलमेट का प्रयोग करते हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर 31 नंबर का क्वेश्चन है, व्हाट प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, जिसे कि हम लोग शॉर्ट में पीपीई बोलते हैं, personal protective equipment is used to protect hand from burning injury. हाथ को जलने की चोट से बचाने के लिए हम लोग किस प्रकार के सुरक्षात्मक उपकरण का उपयोग करते हैं? तो देखिए इसके लिए जो हम लोग उपयोग करते हैं हाथों की सुरक्षा के लिए वो हमारा रहता है लेदर ग्लव्स, यानी कि चमड़े के दस्ताने का प्रयोग हम लोग अपने हाथ की सुरक्षा के लिए प्रयोग करते हैं। ठीक, ये हो गया।
देखिए यहाँ पर बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, which gas is generated during G M A W on using C O two as shielding gas. Gas को शील्डिंग गैस के रूप में उपयोग करने पर जी एम ए डब्ल्यू यानी कि gas metal arc welding के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो देखिए इसके दौरान जो गैस उत्पन्न होती है वो हमारा रहता है कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि काफ़ी हानिकारक होती है और इसको हम लोग शॉर्ट में सी ओ बोलते हैं, रासायनिक नाम, ठीक, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये हो गया। दोस्तों यहाँ पर आपको हिंदी में थोड़ा सा यहाँ पर आपको ये जो लिखा है आपको इसके आगे लिखना है सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को शील्डिंग गैस के रूप में उपयोग करने पर जी एम ए डब्ल्यू के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है, ठीक। तो इसे आप लोग संशोधन कर लीजिएगा। यहाँ पर आपका सी ओ टू आएगा। सी ओ टू आने के बाद यानी कि यहाँ पर देखिए ये इंग्लिश देखेंगे तो यहाँ पर सही लिखा है कि सी ओ टू यानी कि गैस शील्डिंग गैस के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड जो हम लोग यूज करते हैं उसमें जी एम ए डब्ल्यू के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है, तो यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, ठीक। लेकिन हिंदी में इसमें त्रुटि दिया है क्वेश्चन में, तो आप इसे बना लीजिएगा कि सी ओ टू गैस को शील्डिंग गैस के रूप में उपयोग करने पर जी एम ए डब्ल्यू के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड। इसे आप लोग सही कर लीजिएगा, ठीक। तो यही आपका संशोधन करना था, इसे कर लीजिए। देखिए यहाँ पर तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what type of lens set is to be fixed in helmet while doing M I G welding. M I G welding करते समय हेलमेट में किस प्रकार की लेंस छाया तय की जानी है? तो देखिए एम आई जी वेल्डिंग करते समय हेलमेट में जिस प्रकार के लेंस छाया तय की जानी है वो रहता है हमारा ए हैज ट्वेल्व वाला। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, ए हैज ट्वेल्व, ठीक। ए हैज ट्वेल्व यहाँ पर तैंतीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is the lens set fitted in the helmet as per the recommendation of welding code for the setting of 150 ampere for MMAW. MMAW के लिए 150 एम्पियर की स्थापना के लिए वेल्डिंग कोड की सिफारिश के अनुसार हेलमेट में लगे लेंस सेट को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसे हम लोग बोलते हैं ए हैज इलेवन। तो ए हैज इलेवन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which type of apron is suitable to protect from heat and radiation during welding. Welding के दौरान गर्मी और विकिरण से बचाने के लिए कौन सा एप्रन उपयुक्त होता है? तो देखिए वेल्डिंग के दौरान गर्मी और विकिरण से बचाने के लिए जो एप्रन का प्रयोग किया जाता है वो हमारा रहता है लेदर एप्रन। तो लेदर एप्रन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए यहाँ पर अगला है हमारा क्वेश्चन 36 नंबर का, what is the name of part mark as X in the G M A W wire feed unit. तो G M A W wire feed unit में यक्स का जो नाम है ये हमारा क्या कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर जो यक्स वाला भाग है ये हमारा क्या कहलाता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हमारा कहलाता है वायर फीड रोलर। तो वायर फीड रोलर यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 36 का बी, वायर फीड रोलर। ठीक, ये हो गया। लेकिन एक क्वेश्चन और ऊपर आया था तो उसमें पूछा गया था ये बीच वाले के बारे में, तो हमारा क्या था, आइडलर गियर। ठीक, आइडलर गियर था वो हमारा, लेकिन इसमें ये वाला पार्ट पूछा है तो ये हमारा वायर फीड रोलर है। ठीक, इससे आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। अब देखिए 37 नंबर क्वेश्चन है, which angle of pre setting is to compensate distortion on horizontal single V butt joint metal thickness 10 mm and root gap 2 mm। पूर्व सेटिंग का कौन सा कोण क्षैतिज एकल वी बट जॉइंट मेटल की मोटाई 10 mm और रूट गैप 2 mm पर विरूपण की कमी पूरी करेगा। तो ये जो पूरी करेगा वो रहेगा हाँ 183 डिग्री। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 183 डिग्री। अब 38 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, how many types of basic welding positions in G M A, G M A welding. G M A W में बेसिक वेल्डिंग पोजीशन के कितने प्रकार होते हैं। तो देखिए gas metal arc welding में जो बेसिक वेल्डिंग पोजीशन होते हैं यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, तीन प्रकार। 39 नंबर क्वेश्चन है, which is the weld position of G M A W if the weld is deposited under side of the job. यदि वेल्डिंग को जॉब के नीचे जमा किया जाता है तो जी एम ए वेल्डिंग की वेल्ड स्थिति क्या होती है। तो ये होता है हमारा ओवरहेड पोजीशन। तो ओवरहेड पोजीशन यानी कि ओवरहेड स्थिति यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि वेल्ड को जॉब के नीचे जमा किया जाता है तो जी एम ए डब्ल्यू की वेल्ड स्थिति क्या होती है, तो ओवरहेड पोजीशन होता है। 39 के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 40 नंबर क्वेश्चन है, what type of joints are made by the groove welds in G M A W. तो जी एम ए वेल्डिंग में ग्रूव वेल्ड द्वारा किस प्रकार के ज्वाइंट बनाए जाते हैं, तो इसके द्वारा जो ज्वाइंट बनाए जाते हैं वह बनाए जाते हैं बट वेल्ड। तो बट वेल्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 40 का ए। अब देखिए 41 नंबर क्वेश्चन है, what is the angle mark as X in the fillet weld show. दिखाया गया फिलेट वेल्ड में यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है ये हमारा क्या कहलाता है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका यक्स भाग है दर्शाया गया है, यहाँ पर आप लोग यक्स पार्ट देख सकते हैं, यही हमारा क्या कहलाता है, यक्स पार्ट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये, ये वाला पूछा गया था, इनके बीच का जो एंगल है। ठीक, तो यहाँ पर जो है हमारा ये कहलाता है ट्रेवल की दिशा। ठीक, तो ये हमारा जो है ये हमारा ट्रेवल की दिशा है। तो यहाँ पर हमारा इकतालीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ट्रेवल की दिशा। अब है अगला क्वेश्चन हमारा बयालीस नंबर का question, which shielding gas is used in MIG welding. Metal inert gas welding में किस शील्डिंग गैस का उपयोग किया जाता है? तो देखिए एमआईजी वेल्डिंग में जो हम लोग शील्डिंग गैस के रूप में यूज करते हैं वो हमारा आर्गन रहता है। तो बयालीस का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, आर्गन। देखिए यहाँ पर तिरालीस नंबर का क्वेश्चन है, which type of weld is developed electroslag welding. किस प्रकार का वेल्ड विकसित होता है इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग के लिए, यानी कि इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग के लिए किस प्रकार का वेल्ड विकसित होता है? तो इसके लिए जो विकसित होता है वो रहता है सबमर्ज्ड arc welding. तो सबमर्ज्ड arc welding विकसित होता है इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग के लिए। ठीक, देखिए यहाँ पर चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, how many types of metal transfer in GMAW या CO2 welding process. Gas metal arc welding या CO2 welding प्रक्रिया में कितने प्रकार के धातु स्थानांतरण होते हैं? तो ये होते हैं चार प्रकार के धातु स्थानांतरित। ठीक, यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 45 नंबर क्वेश्चन है, what is the part mark as X in GMAW wire feed unit. GMAW wire feed unit में एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है वो हमारा क्या है? तो वो है हमारा, अब छियालीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X in the GMAW principle of CO2 welding. CO2 welding के लिए जीएमएडब्ल्यू सिद्धांत में एक्स का नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर जो एक्स का नाम है वही आपको बताना है। यहाँ पर यह है हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा जो यहाँ पर एक्स भाग है ये हमारा कहलाता है कॉन्टैक्ट टिप। तो कॉन्टैक्ट टिप यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कॉन्टैक्ट टिप, छियालीस का बी। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the ability of metal to cut an other metal. किसी अन्य धातु को काटने के लिए धातु की क्षमता क्या है? देखिए किसी अन्य धातु को काटने के लिए जो धातु की क्षमता होती है वह हार्डनेस कहलाती है, यानी कि कठोरता कहलाती है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, what ampere range is required for setting 1.2 mm filler wire for welding mild steel in metal inert gas welding और या फिर metal arc welding, metal arc gas welding. ठीक, तो एम आई जी या एम ए जी वेल्डिंग में हल्के स्टील के वेल्डिंग के लिए 1.2 एम एम फिलर वायर स्थापित करने के लिए कितने एम्पियर रेंज की आवश्यकता पड़ती है? तो इसके लिए जो एम्पियर रेंज की आवश्यकता पड़ती है वो पड़ता है 100 से 225 एम्पियर तक का। ठीक, तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
अड़तालीस का डी। उनचास नंबर क्वेश्चन है, what is the temperature produced by chemical reaction in thermit welding. Thermite welding में रासायनिक प्रक्रिया द्वारा उत्पादित तापमान कितना होता है? तो देखिए थर्मिट वेल्डिंग में जो हमारा टेम्परेचर प्रोड्यूस होता है वो टेम्परेचर रहता है 5000 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक, तो 5000 डिग्री फ़ारेनहाइट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 49 का बी। अब यहाँ पर 50 नंबर क्वेश्चन है, which type of welding is to be used to make joint of thick pipe of rails. Rail के मोटे पाइप के ज्वाइंट बनाने के लिए किस प्रकार की वेल्डिंग का उपयोग किया जाता है? तो देखिए रेल के मोटे पाइपों को ज्वाइंट बनाने के लिए हम लोग जिस प्रकार के वेल्डिंग का उपयोग करते हैं वो हमारा रहता है प्रेशर थर्मिट वेल्डिंग। तो प्रेशर थर्मिट वेल्डिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 50 का सी। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, where is electron beam generated, controlled and accelerated. Electron beam कहाँ उत्पन्न, नियंत्रित और त्वरित होता है? तो ये होता है हमारा वैक्यूम चैम्बर में। ठीक, तो वैक्यूम चैम्बर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्यावन का डी। बावन नंबर क्वेश्चन है, what is the source of heat to melt the work piece in an electron beam welding. Electron beam welding में वर्क पीस को पिघलाने के लिए ऊष्मा का स्रोत क्या होता है? तो देखिए इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में अगर वर्क पीस को पिघलाना है तो हम लोग जो पिघलाते हैं उसे वह उच्च गति के इलेक्ट्रॉनों के द्वारा हम लोग उसे पिघलाते हैं। ठीक, यहाँ पर हो जाएगा by high speed electrons. Electron की उच्च गति के द्वारा हम लोग इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में वर्क पीस को पिघलाते हैं। 53 नंबर क्वेश्चन है, which welding process granulated flux is fed through hopper to the welding spot. Welding spot पर हॉपर के माध्यम से कौन सी वेल्डिंग प्रक्रिया दानेदार प्रवाह द्वारा दी जाती है? तो यह दिया जाता है सबमर्ड arc welding के द्वारा। ठीक, तो सबमर्ड arc welding यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर चौवन नंबर का क्वेश्चन है, what are the positions used in S A W. S A W में किन पोजीशन का उपयोग किया जाता है? तो देखिए एस ए डब्ल्यू में जो पोजीशन रखा जाता है वो हमारा रहता है फ्लैट एंड हॉरिजॉन्टल। ठीक, तो चौवन के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। पचपन नंबर क्वेश्चन है, which type of welds are often used to assist assembly और to maintain edge alignment during welding. Welding के दौरान असेंबली की सहायता करने या किनारे संरेखण बनाए रखने के लिए अक्सर किस प्रकार के वेल्ड का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है ट्रैक वेल्ड का। तो ट्रैक वेल्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन है, what is the usual torch angle tilt on either side of vertical in G M A W. G M A W में वर्टिकल के दोनों ओर सामान्य टार्च का एंगल कितना होता है? तो ये रखता है 10 से 20 डिग्री। तो छप्पन के यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा 10 से 20 डिग्री। संतावन नंबर क्वेश्चन है, what defects occur to a weld joint if it is provided with insufficient heat input. एक वेल्ड जॉइंट में क्या दोष होते हैं अगर यह अपर्याप्त हीट इनपुट के साथ प्रदान किया जाता है? तो यह रहता है हमारा लैक ऑफ पेनिट्रेशन। तो पेनिट्रेशन की कमी के कारण ऐसा होता है। संतावन के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, what is the solution if burn back occur due to irregular wire feed in G M A W process. अगर जी एम ए डब्ल्यू प्रक्रिया में अनियमित वायर फीड के कारण बर्न बैक होता है तो इसका क्या कारण है? तो इसका मेन रीजन होता है कि cut the kink wire and replace spool. Kink तार को काटें और स्पूल को बदलें। 59 नंबर क्वेश्चन है, which metal surfacing method is ideal for thin layer that can flow to corner and edge of the job. कौन सी धातु सरफेसिंग विधि पतली परतों के लिए आदर्श है जो जॉब के कोनों और किनारों पर प्रवाह कर सकती है? तो ये रहता है हमारा ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग। तो ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 60 नंबर का क्वेश्चन है, which type of core wire is suitable for welding carbon steel, alloy steel and stainless steel under F C A W. F C A W के तहत कार्बन स्टील, मिश्र धातु इस्पात और स्टेनलेस स्टील के वेल्डिंग के लिए कौन सा कोर तार उपयुक्त होता है? तो इसके लिए यूज होता है फ्लक्स कोर इलेक्ट्रोड। तो फ्लक्स कोर इलेक्ट्रोड यहाँ पर 60 का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, what is the distinct differences between G M A W and F C A W equipments. यानी कि जी एम ए डब्ल्यू और एफ सी ए डब्ल्यू उपकरणों के बीच का अंतर क्या होता है? तो ये जो अंतर रहता है वो रहता है construction of torch and feed roller, यानी कि टार्च और फीड रोलर्स का निर्माण। बासठ नंबर क्वेश्चन है, what is the name of metal transfer system in F C A W. F C A W में मेटल ट्रांसफर सिस्टम का नाम क्या है? तो देखिए एफ सी ए डब्ल्यू में मेटल ट्रांसफर सिस्टम का जो नाम है वो है हमारा फ्री फ्लाइट ट्रांसफर। तो फ्री फ्लाइट ट्रांसफर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, why the argon and C O two mixture is used in F C A W. F C A W में आर्गन और सी ओ टू मिश्रण का उपयोग क्यों किया जाता है? तो देखिए एफ सी ए डब्ल्यू में आर्गन और सी ओ टू मिश्रण का जो उपयोग किया जाता है यह किया जाता है smooth spray transfer with minimum slag, न्यूनतम स्लैग के साथ स्मूथ स्प्रे ट्रांसफर के लिए किया जाता है।
चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, why different type of pressure rollers are used in F C A W. F C A W में विभिन्न प्रकार के प्रेशर रोलर्स का उपयोग क्यों किया जाता है? तो यह किया जाता है कि positive feeding without pressure on tubular या वायर, यानी कि पॉजिटिव फीड ट्यूबुलर वायर पर दाब के बिना किया जाता है। ठीक, 65 नंबर क्वेश्चन है, which type of welding under F C A W is more suitable for welding all type of steel. F C A W के तहत किस प्रकार की वेल्डिंग सभी प्रकार के स्टील को वेल्डिंग करने के लिए अधिक उपयुक्त होता है? तो यह जो उपयुक्त होता है ये रहता है हमारा only use gas shielding flux, केवल गैस शील्डिंग फ्लक्स का उपयोग करें। तो पैंसठ के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो गया। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, what type of hand tool is used to open a gas cylinder in welding practice. Welding practice में गैस सिलेंडर खोलने के लिए किस प्रकार के हाथ उपकरण का उपयोग किया जाता है? देखिए वेल्डिंग प्रैक्टिस में गैस सिलेंडर खोलने के लिए हम लोग जो हाथ उपकरण का उपयोग करते हैं वो रहता है हमारा स्पिंडल की। तो स्पिंडल की का हम लोग प्रयोग करते हैं। ठीक, तो यहाँ पर छियासठ का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, why the welders cloth should be free from oil grease ETC while welding. यानी कि वेल्डिंग करते समय वेल्डर का जो कपड़ा तेल ग्रीस आदि से मुक्त क्यों होना चाहिए? तो देखिए वेल्डिंग करते समय वेल्डर का कपड़ा जो होना चाहिए वह तेल और ग्रीस मुक्त इसलिए होना चाहिए ताकि क्या हो कि यहाँ पर टू अवॉइड कैचिंग फायर, यानी कि आग पकड़ने से बचने के लिए हम लोग जो कपड़े रखते हैं वेल्डर का वह ग्रीस और तेल फ्री रखते हैं, ठीक, ताकि उसमें आग ना लगे। अब अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, which electrode wire is more suitable for carbon steel fabrication in G M A W process. G M A W प्रक्रिया में कार्बन स्टील निर्माण के लिए कौन सा इलेक्ट्रोड तार अधिक उपयुक्त होता है? तो ये जो रहता है हमारा वो रहता है सेवन टी एस सिक्स। तो सेवन टी एस सिक्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाए अड़सठ का ए। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which metal transfer process in G M A W produces strong weld with least spatter. G M A W में किस धातु के ट्रांसफर की प्रक्रिया कम से कम स्पैटर के साथ मजबूत वेल्ड का उत्पादन करती है? तो ये करता है हमारा प्लस ट्रांसफर। तो यहाँ पर 69 का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, why the argon and C O two mixing gas used in F C A W. F C A W में आर्गन और सी ओ टू मिश्रण गैस का उपयोग क्यों किया जाता है? तो यह किया जाता है smooth spray transfer of melt, यानी कि धातु के स्मूथ स्प्रे ट्रांसफर के लिए किया जाता है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, how the pre heating temperature is checked before welding wrought iron और कास्ट मेटल। आयरन या कास्ट मेटल को वेल्डिंग करने से पहले प्री हीटिंग तापमान की जांच कैसे की जाती है? तो यह किया जाता है कि टेम्परेचर इंडिकेटिंग क्रेयन, यानी कि क्रेयन का संकेत देने वाला तापमान को देखकर। ठीक, बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, what is the operation to relieve residual stress from the welding joint. Welding joint से अपशिष्ट तनावों को दूर करने के लिए कौन सा ऑपरेशन उपयोग होता है? तो देखिए वेल्डिंग ज्वाइंट से अपशिष्ट अवशिष्ट तनावों को दूर करने के लिए, यानी कि जो रेजिडुअल स्ट्रेस रहता है उसको हम लोग रिलीव करने के लिए जो ऑपरेशन यूज करते हैं वह ऑपरेशन रहता है हमारा पोस्ट हीटिंग। तो पोस्ट हीटिंग यहाँ पर बहत्तर का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which is the only welding position in electroslag welding process. Electroslag welding प्रक्रिया में एकमात्र वेल्डिंग स्थिति कौन सी है? तो देखिए यहाँ पर जो इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग प्रक्रिया में एकमात्र वेल्डिंग स्थिति जो होती है वो रहता है हमारा वर्टिकल। तो यहाँ पर हमारा वर्टिकल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, why carbon and magnesium manganese are added to plain thermit mixture on rail welding. Carbon और मैग्नीज को रेल वेल्डिंग पर प्लेन थर्मिट मिश्रण में क्यों जोड़ा जाता है? तो यह जोड़ा जाता है टू गेट हार्डनेस, कठोरता पाने के लिए जोड़ा जाता है। अब देखिए यहाँ पर है हमारा पचहत्तर नंबर का question, what type of weld is use to on prepared hole of overlap joint. Overlap joint के तैयार होल पर किस प्रकार के वेल्ड का उपयोग किया जाता है? यह किया जाता है प्लग और स्लॉट वेल्ड। तो प्लग या स्लॉट वेल्ड यहाँ पर पचहत्तर का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which is the pipe joint for given pipe development. दिए गए पाइप डेवलपमेंट के लिए पाइप ज्वाइंट कौन सा है? यहाँ पर देखिए जो पाइप ज्वाइंट दिखाया गया है, पाइप ज्वाइंट का ये जो डेवलपमेंट है यानी कि जो विस्तार दिखाया गया है ये किसका है? देखिए ये जो होता है ये हमारा 90 डिग्री टी ज्वाइंट का होता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है हमारा सतहत्तर नंबर का question, which is the weld position of GMA welding if the filler metal is deposited तो deposited from the upper side of the joint during welding. यदि फिलर मेटल को वेल्डिंग के दौरान ज्वाइंट के ऊपरी तरफ से जमा किया जाता है तो G M A W welding की वेल्ड स्थिति क्या होती है? तो यदि फिलर मेटल को वेल्डिंग के दौरान ज्वाइंट के ऊपरी तरफ से जमा किया जाता है तो जी एम ए वेल्डिंग की जो वेल्ड स्थिति होती है वो रहता है डाउन हैंड पोजीशन। तो डाउन हैंड पोजीशन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा सतहत्तर का डी। 78 नंबर क्वेश्चन है, what is the type of weld position in which the weld metal is deposited under side of joint.
यानी कि वश वेल्ड स्थिति किस प्रकार की है जिसमें वेल्ड धातु ज्वाइंट के नीचे जमा होती है? तो ये रहता है हमारा ओवरहेड पोजीशन। तो ओवरहेड पोजीशन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा 79 number question, what is the visual torque angle tilt on either side of vertical in G M A W. G M A W में ऊर्ध्वाधर के दोनों ओर सामान्य टॉर्च का एंगल कितना होता है? तो ये होता है 10 से 20 डिग्री। अब देखिए यहाँ पर 80 नंबर क्वेश्चन है, what is the electrode inclination to the metal surface in T joint welding of 10 mm thickness metal by down hand position. Down hand स्थिति द्वारा 10 एम एम मोटी धातु की टी ज्वाइंट वेल्डिंग में धातु की सतह पर इलेक्ट्रोड झुकाव कितना होता है? तो ये होता है हमारा 45 डिग्री। अब देखिए यहाँ पर है इक्यासी number question, what is the usual length of tack weld in eight T joint in G M A W flat position welding. G M A W flat स्थिति वेल्डिंग में एक टी ज्वाइंट में टेक वेल्ड की सामान्य लंबाई कितनी होती है? ये होता है हमारा 10 एम एम। बयासी नंबर क्वेश्चन है, how much root gap X is maintained, कितना रूट गैप एक्स रखा जाता है? तो देखिए एक्स जो रखा जाता है गैप वो आपको बताना है। तो यहाँ पर जो रहता है यह रहता है हमारा 2 एम एम का। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये जो गैप रहता है ये हमारा 2 एम एम का गैप होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा 83 नंबर का, what is the purpose of fitting clear gas glasses on either side of coloured glass in a helmet. Helmet में रंगीन ग्लास के दोनों ओर स्पष्ट चश्मा लगाने का क्या उद्देश्य है? तो देखिए हेलमेट में रंगीन ग्लास के दोनों ओर स्पष्ट चश्मा लगाने का जो मेन उद्देश्य होता है वो रहता है कि प्रोटेक्ट फ्रॉम स्पैटर्स, स्पैटर्स से बचाव के लिए। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, how the welder observe welding area of the joint in electron beam welding. Welder electron beam welding में ज्वाइंट के वेल्डिंग क्षेत्र को कैसे देखता है? तो यह जो देखता है यह देखता है आपका safe optical viewing system containing optical mirror, यानी कि सुरक्षित ऑप्टिकल व्यूइंग सिस्टम जिसमें ऑप्टिकल मिरर के द्वारा। ठीक, तो यहाँ पर आपका चौरासी का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है अगला क्वेश्चन हमारा 85 नंबर का, how to protect from the toxic fumes during welding operation. Welding operation के दौरान टॉक्सिक धुएं से कैसे बचा जाता है? तो देखिए वेल्डिंग ऑपरेशन के दौरान जो टॉक्सिक यानी कि ज्वलनशील धुएं होती हैं नुकसानदेह जो धुएं होती हैं उससे जो जहरीली गैसें जो धुएं निकलती हैं उससे हम लोग जो बचते हैं वह बचते हैं यूज रेस्पिरेशन पैड, श्वसन यंत्र पैड का उपयोग करके हम लोग वेल्डिंग ऑपरेशन के दौरान जो टॉक्सिक धुएं होती हैं उससे हम लोग बचते हैं। तो जहरीली गैसों से हम लोग बच जाते हैं। छियासी नंबर क्वेश्चन है, what is the purpose of using copper coated filler wire in M I G या M A G welding. M I G या एम ए जी वेल्डिंग में तांबा लेपित फिलर वायर का उपयोग करने का उद्देश्य क्या होता है? ये रहता है हमारा टू प्रिवेंट रस्ट, जंग को रोकने के लिए कहते हैं। सतासी नंबर क्वेश्चन है, what is the angle of inclination of weld torch for flat position in G M A W welding process. G M A W welding प्रक्रिया में फ्लैट स्थिति के लिए वेल्ड टॉर्च के झुकाव का कोण क्या होता है? तो ये होता है हमारा 10 से 15 डिग्री। तो सतासी के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अठासी नंबर क्वेश्चन है, हाउ मेनी केजी यानी कि किग्रा weights of thermite is required against one K G of W X. एक किलोग्राम मोम के खिलाफ थर्मस में कितने किलोग्राम वजन की आवश्यकता होती है? थर्मस नहीं है होगा हमारा थर्मिट, खिलाफ थर्मिट के कितने किलोग्राम वजन की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर होगा हमारा करेक्ट आंसर 88 का सी, 12 से 14 केजी। अब देखिए यहाँ पर 89 नंबर क्वेश्चन है, which is adjusted in electron beam welding to eliminate the defect of porosity. Electro beam welding में पोरोसिटी के दोष को समाप्त करने के लिए किसका समायोजित किया जाता है? तो देखिए जिसका समायोजन किया जाता है पोरोसिटी के दोष को समाप्त करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में, वो हमारा रहता है डिफ्लेक्शन। तो डिफ्लेक्शन का प्रयोग हम लोग करते हैं इलेक्ट्रो बीम वेल्डिंग में पोरोसिटी के दोष को समाप्त करने के लिए। ठीक, देखिए यहाँ पर 90 नंबर का क्वेश्चन है, what is the limitation for submerged arc welding process. Submerged arc welding प्रक्रिया के लिए सीमा क्या है? तो इसकी जो सीमा है ये रहता है कि limited to flat and horizontal fillet welds, यानी कि फ्लैट और क्षैतिज फिलेट वेल्ड तक सीमित, फ्लैट और क्षैतिज फिलेट वेल्ड तक ये सीमित होता है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, what ampere range required for setting 1.2 mm filler wire for welding mild steel in MIG या एमएजी वेल्डिंग। एमआईजी या एमएजी वेल्डिंग में माइल्ड स्टील वेल्डिंग के लिए एक दशमलव दो एम एम फिलर वायर स्थापित करने के लिए कितने एम्पियर रेंज की आवश्यकता होती है? तो ये रहता है हमारा 100 से 225 एम्पियर। देखिए बानवे नंबर क्वेश्चन है, which combination of sealed gas in GMAW process produce good arc stability for carbon steel. GMAW प्रक्रिया में सील्ड गैस का कौन सा संयोजन कार्बन स्टील के लिए अच्छा आर्क स्थिरता का उत्पादन करता है? तो देखिए इसमें जो अच्छा आर्क स्थिरता उत्पादन करता है वो रहता है आर्गन प्लस पाँच परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक, तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, how the filler wire is fed in the GMAW welding process. Filler wire को GMAW welding प्रक्रिया में कैसे फिट किया जाता है? तो यह किया जाता है ऑटोमेटिकली। तो ऑटोमेटिक यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा तिरानवे का सी। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन हमारा 94 नंबर का, कह रहे हैं यहाँ पर which type of electrode are used in MAG या CO2 welding. MAG या CO2 welding में किस प्रकार के इलेक्ट्रोड का उपयोग किया जाता है? तो MAG या CO2 welding में जिस प्रकार के हम लोग इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं वो हमारा रहता है बेयर वायर इलेक्ट्रोड। तो चौरानवे के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो, हो जाएगा बेयर वायर इलेक्ट्रोड। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, what is the range of electrode for MAG या CO2 welding. MAG या CO2 welding के लिए इलेक्ट्रोड की रेंज कितनी होती है? तो यह रेंज होता है zero point eight to one point six M M. छियानवे नंबर क्वेश्चन है, what type of operation is generally used in GMAW. GMAW में आमतौर पर किस प्रकार के ऑपरेशन का उपयोग किया जाता है? तो GMAW में जो हम लोग ऑपरेशन यूज करते हैं वह ऑपरेशन रहता है हमारा सेमी ऑटोमेटिक। ठीक, तो ये हो गया आपका। संतानवे नंबर क्वेश्चन है, which heat treatment of steel increase hardness but decrease strength and ductility. Steel के किस ऊष्मा उपचार से कठोरता बढ़ जाती है लेकिन जो स्ट्रेंथ और डक्टिलिटी होती है वह कम हो जाती है? तो ये हमारा रहता है हार्डनिंग। हार्डनिंग, हार्डनिंग करने से क्या होता है कि जो कठोरता होती है स्टील की वह बढ़ जाती है लेकिन जो उसका स्ट्रेंथ और डक्टिलिटी होता है वह घट जाती है। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, which heat treatment process produces only outer surface of job hardened to some depth. किस ऊष्मा उपचार प्रक्रिया से जॉब की केवल बाहरी सतह कुछ गहराई तक ही सख्त होती है? तो ये जो रहता है हमारा, ये रहता है केस हार्डनिंग। तो केस हार्डनिंग यहाँ पर अंठानवे का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, which heat treatment process is employed to remove brittleness in a chisel. Chisel में भंगुरता को दूर करने के लिए कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया कार्यरत है? तो देखिए चीजल में भंगुरता को दूर करने के लिए ऊष्मा उपचार की जो प्रक्रिया की जाती है वह किया जाता है टेम्परिंग। तो टेम्परिंग यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि what is the operation of heating steel to specific temperature and cooling suddenly. विशिष्ट तापमान और अचानक ठंडा करने के लिए हीटिंग स्टील का संचालन क्या है? तो देखिए तापमान और अचानक ठंडा करने के लिए हीटिंग स्टील का जो संचालन होता है ये रहता है हमारा क्विंचिंग। तो क्विंचिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 101 नंबर का क्वेश्चन है, what is the main purpose of normalising steel. Normalising steel का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, यानी कि स्टील का नॉर्मलाइजिंग करने का मेन उद्देश्य क्या होता है, यही आपको बताना है। तो ये रहता है कि to produce fine grain of uniform structure, यानी कि एक समान संरचना प्राप्त करने के लिए जो फाइन ग्रेन का उत्पादन करने के लिए हम लोग करते हैं नॉर्मलाइजिंग स्टील का। ठीक, 102 नंबर क्वेश्चन है, which heat treatment process if material is softened and suitable for machining. कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया पदार्थ को नरम करने और मशीनिंग के लिए उपयुक्त है? देखिए जो प्रक्रिया ऊष्मा उपचार प्रक्रिया पदार्थ को नरम करने के लिए और मशीनिंग करने के लिए उपयुक्त होती है वो रहता है हमारा अनीलिंग। तो 102 का यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा अनीलिंग। 103 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of heat treatment process where the steel is reheated to a suitable temperature below the critical point, heating to improve the toughness and ductility. ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का नाम क्या है जहां स्टील के टफनेस और डक्टिलिटी में सुधार करने के लिए क्रिटिकल पॉइंट या हीटिंग से नीचे एक उपयुक्त तापमान पर गर्म किया जाता है? तो ये रहता हमारा टेम्परिंग। टेम्परिंग यहाँ पर हमारा 103 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारा 104 नंबर का question, which heat treatment process is very similar to annealing but the job are allowed to cool in air. कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया अनीलिंग के समान है लेकिन जब को हवा में ठंड करने की अनुमति देती है? तो ये जो रहता है ये हमारा रहता है नॉर्मलाइजिंग। ठीक, तो यहाँ पर 104 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि नॉर्मलाइजिंग में क्या होता है कि ऊष्मा उपचार प्रक्रिया ऐसी है कि अनीलिंग के समान होती है नॉर्मलाइजिंग भी, लेकिन जब आपको हम लोग हवा में ठंडा करने की अनुमति देते हैं। 105 नंबर क्वेश्चन है, what type of test is used for vessel tank and pipe containing pressure. किस प्रकार के टेस्ट का उपयोग जहाजों, टैंकों और पाइप युक्त दाब के लिए किया जाता है? तो देखिए इसके लिए हम लोग यूज करते हैं लीक और प्रेशर टेस्ट। लीक या दाब टेस्ट का उपयोग जहाजों, टैंकों और पाइप युक्त दाब के लिए किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर 106 नंबर का क्वेश्चन है, what is the NDT method used to detect surface and surface defect on ferrous metal using iron powder. यानी कि एनडीटी यानी कि नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट विधि क्या है जिसका उपयोग फेरस मेटल पर सतह और उपसतह दोष का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर ये जो हमारा रहता है रहता है मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट। तो मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट यहाँ पर 106 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर 107 नंबर का क्वेश्चन है, what non destructive test is done using coloured dye and fluorescent liquid to find minute cracks. Minute crack को खोजने के लिए रंगीन डाई और फ्लोरोसेंट तलर, तरल का उपयोग करके कौन सा नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट किया जाता है? तो ये जो किया जाता है वो रहता है हमारा लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट, तरल प्रवेश परीक्षण यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 108 नंबर का क्वेश्चन है, what is the test set up for weld specimen. Weld specimen के लिए कौन सा टेस्ट होता है? तो देखिए वेल्ड स्पेसिमेन के लिए जो टेस्ट होता है वो रहता है हमारा यहाँ पर जो है, ये देखिए जो फिगर आपका दिखाया गया है यह होता है हमारा गाइडेड बेंड टेस्ट। तो गाइडेड बेंड टेस्ट यहाँ पर 108 का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 109 नंबर का क्वेश्चन है, which welding process is done by chemical reaction between a metal oxide and metal. Metal oxide और मेटल के बीच रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा कौन सी वेल्डिंग प्रक्रिया की जाती है? तो इसके द्वारा की जाती है थर्मिट वेल्डिंग। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 109 का सी। अब देखिए यहाँ पर 110 नंबर का क्वेश्चन है, how much time it take for the thermite mould to cool after welding by thermite process. Thermite प्रक्रिया द्वारा वेल्डिंग के बाद थर्मिट मोल्ड को ठंडा करने, ठंडा होने में कितना समय लगता है? तो देखिए थर्मिट प्रक्रिया द्वारा वेल्डिंग के बाद थर्मिट मोल्ड को ठंडा होने में जो समय लगता है वो लगता है 12 घंटे का। तो 12 घंटे यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। अब देखिए यहाँ पर 111 नंबर का क्वेश्चन है, what is the reason that obstructed joint can not be welded by electron beam welding process. यानी कि क्या कारण है कि इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग प्रक्रिया द्वारा बाधित ज्वाइंट को वेल्ड नहीं किया जा सकता है? तो इसका मेन रीजन ये है कि electron beam travel only in straight line. Electron beam जो होता है यह केवल सीधी रेखा में भ्रमण करती है। देखिए यहाँ पर है हमारा 112 number question, how much gas flow rate is required to weld a butt joint with 0.8 mm dia mild steel filler rod of wire feed rate 3 to 4 metre per minute at 80 to 20 volt. तो वायर फीड दर 3 से 4 मीटर प्रति मिनट से 18 से 20 वोल्ट पर दशमलव आठ metre M M diameter mild steel filler rod के साथ एक बट ज्वाइंट वेल्ड करने के लिए कितनी गैस प्रवाह दर की आवश्यकता होती है? तो ये होता है हमारा 8 से 10 एल पी एल। तो 8 से 10 एल पी एम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए 113 नंबर क्वेश्चन है, what should be the initial angle of two plate in a T joint if the final angle between them is 90 degree after completion of welding. T joint में दो प्लेटों का प्रारंभिक कोण क्या होना चाहिए यदि वेल्डिंग पूरा होने के बाद उनके बीच अंतिम कोण 90 डिग्री है? तो ये होता है हमारा 93 डिग्री, आपका यहाँ पर 113 का ही आंसर करेक्ट हो जाएगा। 114 number question, what is percentage of deposition efficiency in FCAW process. FCAW प्रक्रिया में जो प्रतिनियुक्ति दक्षता होती है वह कितना होता है? तो देखिए ये जो दक्षता होती है ये रहता है 80 से 86% तक। देखिए 115 नंबर क्वेश्चन है, which gas mixture is likely to produce the spatter loss in FCAW. FCAW में स्पैटर के नुकसान को कम करने के लिए कौन सी गैस या मिश्रण की संभावना है? तो ये होता है हमारा कि argon and CO2 mixed, argon और CO2 मिश्रण, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 116 नंबर क्वेश्चन है, which metal is welded with self sealed type FCAW. किस धातु को सेल्फ सील्ड प्रकार FCAW के साथ वेल्ड किया जाता है? तो ये जो वेल्ड किया जाता है ये किया जाता है कार्बन स्टील के साथ, ठीक। तो कार्बन स्टील धातु को सेल्फ सील्ड प्रकार FCAW के साथ वेल्ड किया जाता है। 117 नंबर क्वेश्चन है, which combination of metal and shielding gas give excellent cleaning action in GMAW welding process. GMAW welding प्रक्रिया में धातु और शील्डिंग गैस का कौन सा संयोजन उत्कृष्ट सफाई क्रिया देता है? तो ये देता है हमारा मैग्नीशियम और आर्गन। तो मैग्नीशियम और आर्गन यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 118 नंबर का क्वेश्चन है, what is basic safety environmental condition for welding area. Welding क्षेत्र के लिए बुनियादी सुरक्षा पर्यावरणीय स्थिति क्या है? तो ये जो रहता है ये हमारा है कि वेल वेंटिलेटेड, यानी कि अच्छी तरह हवादार, ठीक। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए 119 नंबर क्वेश्चन है, what is the troubleshooting in wire wrapping on drive rolls of wire feeder in GMAW. GMAW में वायर फीडर के ड्राइव रेल रोल पर वायर रैपिंग में क्या दिक्कत होती है? तो ये होता है हमारा check drive rolls again align properly, यानी कि जांच ड्राइव रोल ठीक से संरेखित करें। अब देखिए यहाँ पर 120 नंबर क्वेश्चन है, which is the remedy for the contraction of weld metal due to excess of heat input and moves the base metal changes the angle. Base metal को स्थानांतरित करने वाले हीट इनपुट की अधिकता के कारण बेस मेटल के संकुचन का कौन सा उपाय है जिससे कोण बदला जाता है? तो ये जो बदला जाता है ये रहता है हमारा कि weld small segment and allow cooling, यानी कि खंडों को वेल्ड करें और ठंडा होने दें। तो 120 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 121 नंबर क्वेश्चन है, what is the operation to clean the cylinder valve before fixing the regulator to the argon cylinder. Argon cylinder के लिए रेगुलेटर को ठीक करने से पहले सिलेंडर वाल्व को साफ करने के लिए ऑपरेशन क्या है? तो ये हमारा है क्रैकिंग। तो एक इक्कीस का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्रैकिंग। 122 नंबर क्वेश्चन है, what defect will occur in the weld metal if the arc voltage and travel speed is low in MIG या MAG welding. MIG या MAG welding में आर्क वोल्टेज और ट्रेवल स्पीड कम होने पर वेल्ड धातु में क्या दोष होगा? तो ये होगा हमारा वेल्ड ओवरलैप। 122 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, वेल्ड ओवरलैप। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है 123 नंबर का कि what is the effect in MIG या MAG welding for a short stick out distance. एक छोटी छड़ी की बाहरी दूरी के लिए एमआईजी या एमएजी वेल्डिंग में क्या प्रभाव होता है? तो ये जो प्रभाव होता है ये रहता है हमारा कि more spatter deposit in nozzle, nozzle में अधिक स्पैटर जमा होता है। 124 नंबर क्वेश्चन है, what is the weld defect in wire feed speed too high. यदि वायर फीड स्पीड बहुत अधिक है तो वेल्ड दोष क्या होता है? तो देखिए यदि वायर फीड स्पीड बहुत अधिक है तो जो वेल्ड दोष होता है वो रहता है स्पैटर्स। तो स्पैटर्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 124 का बी। 125 नंबर क्वेश्चन है, which type of defect is caused if the gas flowing rate is uneven, flowing rate is uneven, यानी कि गैस प्रवाह दर असमान होने पर किस प्रकार का दोष होता है? तो देखिए गैस प्रवाह दर असमान होने पर जो दोष उत्पन्न होता है वो रहता है हमारा पोरोसिटी, यानी कि सरंध्रता। 126 नंबर क्वेश्चन है, what is the difficulty in starting of arc in G M A W. G M A W में आर्क शुरू करने में क्या कठिनाई होती है? तो ये होता है रंग पोलरिटी, गलत पोलरिटी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 127 नंबर क्वेश्चन है, how to troubleshoot to burn back problem if the contact tip is plugged और worn out. Contact tip plug या खराब होने पर बर्न बैक समस्या का निवारण कैसे करें? तो ये किया जाता है clean and replace contact tip, यानी कि संपर्क टिप को साफ करें और बदलें। 127 के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 128 नंबर क्वेश्चन है, what do you call a weld joint having small holes या cavity due to entrapped gas packets. Entrapped gas packet के कारण छोटे होल या कैविटी वाले एक जॉइंट को आप क्या कहेंगे? जिसे हम लोग बोलते हैं पोरोसिटी।
यानी कि सरंध्रता। एक सौ उनतीस number question, what is the defect in a weld joint in which the weld metal melting through base metal resulting in holes. एक वेल्ड ज्वाइंट में दोष क्या है जिसमें बेस मेटल के माध्यम से पिघलने वाली वेल्ड धातु के परिणाम स्वरूप होल होता है। तो ये रहता है हमारा बर्न थ्रू। तो बर्न थ्रू यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा एक सौ उनतीस का सी। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the welding defect with weld metal contracting during welding process. Welding प्रक्रिया के दौरान वेल्ड मेटल कंट्रैक्टिंग के साथ वेल्डिंग दोष का नाम क्या होता है? तो ये रहता है हमारा डिस्टॉर्शन, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 130 का ए। 131 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the defect occurring to an unsteady hand in G M A W. G M A W में एक अस्थिर हैंड से उत्पन्न होने वाले दोष का नाम क्या है? तो ये रहता है हमारा वेवीनेस ऑफ बीड, बीड की वेवीनेस। 132 नंबर क्वेश्चन है, what defects occur to a weld joint if it is provided with insufficient heat input. एक वेल्ड जॉइंट में क्या दोष होते हैं अगर यह अपर्याप्त ऊष्मा इनपुट इसे प्रदान किया जाता है? तो यह जो रहता है ये रहता है हमारा कि लैक ऑफ पेनिट्रेशन, यानी कि पेनिट्रेशन की कमी। 133 नंबर क्वेश्चन है, what gas combination will occur, sorry what gas combination will reduce spatter defect and improve arc stability in MIG या MAG welding process. कौन सा गैस संयोजन एक स्पिग दोष को कम करेगा और एक एमआईजी या एमएजी वेल्डिंग प्रक्रिया में आर्क स्थिरता में सुधार करेगा? तो ये हमारा रहेगा आर्गन या CO2 या O2। यहाँ पर 133 का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ही हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है जो हमारा था gas metal arc welding. तो ये हमारा gas metal arc welding का ये हमारा चैप्टर खत्म होता है। अगला जो चैप्टर हम लोग शुरू करेंगे वो हमारा चैप्टर रहेगा गैस टंगस्टन arc welding. ये भी काफ़ी लंबा चैप्टर है, इसे भी हम लोग देखेंगे कल। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और पिछला वीडियो जिन लोगों ने नहीं देखा है वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर हमने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, आप वहाँ पर क्लिक करके आप अपना पिछला पूरा वीडियो कवर कर सकते हैं, ठीक। और इसी में से आपका आईटीआई में एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है, जो ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम हो रहा है, तो इसी से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। निम्मी का ये PDF है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक और शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.